Love tactics दो, केरेम और असली की परीक्षा होती है। असली इस बात पर अड़ी हुई है कि जब तक उसकी सबसे अच्छी दोस्त शादी के लिए तैयार नहीं हो जाती तब तक शादी करना बेकार है। ये देखना दिलचस्प है कि कैसे एक चीज़ जीवन के प्रति आपके पूरे दृष्टिकोण और आप क्या चाहते हैं को बदल सकती है। रिश्तों की परीक्षा इसलिए होती है क्योंकि असली को नहीं पता कि वह क्या चाहती है, या शायद वह केरेम के साथ छलांग लगाने से बहुत डर रही हो। ये यहाँ की मूल बात है। वह अपनी असुरक्षाओं के कारण अपने दोस्तों और अपने सबसे अच्छे दोस्त, जिसकी शादी हो रही है, के प्रति कृपालु है। वह चाहती है कि वह स्वयं स्वतंत्र रहे और वह जो चाहती है वह करे, लेकिन वह वह रोमांस और सुरक्षा भी चाहती है। यह एक कठिन निर्णय है, लेकिन यह महत्वपूर्ण है कि कोई और क्या कर रहा है उसके आधार पर उस तरह का निर्णय न लें। असली ने केरेम को प्रपोज करने के लिए उसके साथ छेड़छाड़ की क्योंकि वह अंतिम परिणाम से अधिक खेल का आनंद लेती है। कम से कम ऐसा ही महसूस होता है। असली उस बिंदु पर पहुँच जाती है जहाँ वह अपनी दोस्त कांसू को शादी न करने या कम से कम इतनी बड़ी शादी न करने के लिए मनाने की कोशिश कर रही है क्योंकि उसे लगता है कि यह इसके लायक नहीं है। अंत में, हर कोई कुछ अलग चाहता है और अगर यह उन्हें खुश करता है तो किसी को भी उन्हें जज नहीं करना चाहिए। असली और केरेम love tactics दो के अंत में एक साथ समाप्त होते हैं, लेकिन रास्ते में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं। जब पुराने दोस्त कांसू की शादी में शामिल होने आते हैं तो सभी दोस्तों की गतिविधियों में बदलाव आना शुरू हो जाता है। असली की बचपन की एक दोस्त है जो बहुत आकर्षक है और उसके बहुत करीब है। वह अपने रिश्ते में किसी भी ठोस सीमा के बिना चंचल और मज़ेदार है। असली और बुलूत एक दूसरे को वर्षों से जानते हैं और ये देखना दिलचस्प था कि केरेम उनकी दोस्ती के बारे में कैसे सोचते हैं। चीज़ें सुचारू रूप से चलने के बाद केरेम ने असली को यह समझने के बाद प्रस्ताव दिया कि वह कहाँ से आ रही है। उसने यहाँ तक चर्चा की कि बुलेट के पास उसके लिए एक नौकरी का प्रस्ताव है जो उसके करियर को बेहतरीन तरीके से बदल देगा। फिल्म की शुरुआत में जो कुछ हुआ था और असली को एक आज्ञाकारी पत्नी बनने के लिए प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल की गई हेरफेर की रणनीति पर विचार करते हुए उसे विश्वास नहीं हुआ कि उसका प्रस्ताव शुद्ध इरादों के साथ आया था। केरेम के प्रस्ताव के बाद असली ने सवाल किया कि क्या उसने ऐसा सिर्फ बनाए रखने के लिए किया था अपनी नई नौकरी के लिए कुछ महीनों के लिए दुबई जाने के बजाय वह उसके साथ रही। केरेम को खुद को साबित करना था और उसे बताना था कि वह उससे सच्चा प्यार करता है और वह उसके साथ रहना चाहता है, चाहे कुछ भी हो। Love Tactics दो का अंत काफ़ी आकर्षक है क्योंकि असली कैसे अपनी धुन बदलती है। वह समझती है कि अब रिश्ता क्या होता है और किसी से कैसे प्यार करना चाहिए। वह अभी भी दुबई में पद पर बनी हुई है और केरेम उससे मिलने जाती है। वे अपने सभी दोस्तों की मौजूदगी में समुद्र तट पर निजी तौर पर शादी करते हैं। पूरी फिल्म में प्रत्येक जोड़े के अपने उतार चढ़ाव रहे हैं, लेकिन ये जीवन का एक हिस्सा है। एमिल और फेराइड शादी की समस्याओं से उबर चुके हैं और अपने बच्चे का इंतजार कर रहे हैं। टूना और कांसू खुशी खुशी शादीशुदा हैं और अब असली और केरेम नवविवाहित के रूप में वह सारी मौज मस्ती कर सकते हैं जो वे चाहते हैं। ये देखकर अच्छा लगता है कि सभी जोड़े अपने जीवन के कठिन क्षणों में एक दूसरे की मदद करने के लिए एक साथ आते हैं और इसका सुखद अंत होता है।